जेएस के ऑनलाइन स्टूडियो से मैं रामपाल भारती आपका एक बार पुनः हार्दिक स्वागत करता हूँ। और कक्षा दस सीबीएसई के पाठ्यक्रम के तहत आज मैं आपके समक्ष लेकर आया हूँ कविता, जिसका शीर्षक है कन्यादान। प्रस्तुत कविता को लिखा है कवि ऋतुराज ने। ऋतुराज का जन्म सन 1940 को राजस्थान के भरतपुर में हुआ था। जी हाँ, राजस्थान के कवि हैं। भरतपुर में जन्म हुआ और राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर से आपने अंग्रेजी भाषा में स्नातकोत्तर किया, अर्थात एमए किया, मास्टर ऑफ आर्ट्स राजस्थान विश्वविद्यालय से अंग्रेजी भाषा में इन्होंने किया। और अब तक ऋतुराज के आठ काव्य संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं, जिनमें है एक मरण धर्मा और अन्य, सूरत निरत, पुल पर पानी, लीला मुखारविंद, ये मुख्य हैं। ऋतुराज एक ऐसे कवि हैं जो अपने भीतर पांडित्य को सहेज कर रखते हैं, अर्थात विद्वता को, मगर अपनी कविताओं के माध्यम से पांडित्य नहीं दिखाते, अर्थात दिखावा नहीं करते हैं विद्वता का, बल्कि एक सहज कवि के रूप में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। कवि को अब तक पुरस्कार मिल चुके हैं, सोमदत्त पुरस्कार, बिहारी पुरस्कार, महाकवि बिहारी के नाम पर है जिन्होंने बिहारी सच से लिखी बिहारी पुरस्कार, और परिमल सम्मान। राजस्थान के ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपनी कविताओं में सहजता को, सादगी को, नम्रता को लिखा है और समाज के हाशिए से जो बातें हट चुकी हैं उन बातों को वे अपनी कविताओं के अंदर लेकर आए। मुख्य धारा की जो बातें हैं वो बातें लेकर आने वाले कवि हैं ऋतुराज, जिन पर हर किसी की दृष्टि नहीं जाती है। प्रस्तुत कविता भी कुछ ऐसी है जिसका शीर्षक है कन्यादान।
कन्यादान अर्थात कन्या के लिए दान, सामासिक विग्रह तो ये होता है। लेकिन यहाँ पर प्रस्तुत कविता में कवि संदेश क्या देना चाहता है? प्रस्तुत कविता के माध्यम से एक माँ अपनी बेटी को परंपरागत आदर्श से या आदर्शों से हटकर सीख दे रही है। का मतलब क्या है? परंपरागत आदर्श का मतलब है ट्रेडिशनल जो भी बातें हैं, जैसे आज से 20-25 साल 30 साल पहले लड़कियों का विवाह होता था तो माँ कल्पना करें हम ऐसी सीख देती होगी कि सास ससुर का ध्यान रखना और उनका कहना मानना और उनके सामने नहीं बोलना, और जैसे वो कहती होंगी कि वही अब आपका घर है, उस घर को स्वर्ग के रूप में बनाना, ये तमाम बातें वो बताती होगी। मगर यहाँ पर वो ट्रेडिशनल बातें माँ नहीं बता रही है, बल्कि वो ये बता रही है जीवन के यथार्थ यथार्थ से अवगत करा रही है। कवि कहना चाहता है और प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि ने माँ के दुखों को की, माँ के दुखों की प्रामाणिक अभिव्यक्ति दी है कि वास्तव में कवि के अनुसार माँ का दुख जायज है, माँ का दुख सही है। एक माँ को ऐसी सीख हर बेटी को देनी चाहिए, कवि का मानना है। तो देखो कवि क्या कहता है, कितना प्रामाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। किसी भी माँ के लिए उसकी बेटी एक अंतिम पूंजी के समान होती है। अर्थात कोई माँ अपनी बेटी को 20-22 वर्ष तक पालती है, पोसती है, पढ़ाती है, लिखाती है, जीवन के बारे में समझाती है और एक समाज को वो एक ऐसी महिला के रूप में सौंपती है जो आगे समाज को प्रगति के रूप में दिखाएगी और साथ ही एक विरासत के रूप में वो संजोकर रखती है और उस विरासत को पुरुष प्रधान समाज को सौंप देती है। तो वह उसकी अंतिम पूंजी है, पूरे जीवन भर की 40-50 वर्ष की अंतिम पूंजी है और उसका दुख कवि की नज़र में प्रामाणिक है, ऑथेंटिक है, सही है, जायज है। कवि क्या कहता है, लड़की अभी सयानी नहीं थी, सयानी यानी समझदार। कोई भी लड़की विवाह के समय सयानी नहीं होती है, चाहे उसकी उम्र 18 वर्ष हो, चाहे उसकी उम्र 28 वर्ष हो, चाहे उसकी उम्र 38 वर्ष हो। कोई भी लड़की विवाह के समय बिल्कुल भी सयानी नहीं होती है, समझदार नहीं होती है, वो इतनी भोली और सरल होती है। अभी इतनी भोली सरल थी, भोली यानी नादान, अबोध, नासमझ और सरल यानी इतने सरल भाव की थी कि उसे सुख का आभास तो होता था मगर दुख बांचना नहीं आता था। सुख का आभास का मतलब जैसे कोई भी लड़की जिसका विवाह हो रहा है उससे अगर हम बातें करेंगे या वो बताएगी तो वो क्या बताएगी कि उसके पास इतने कपड़े हैं, इतने गहने हैं और उसके ससुराल में इतने अच्छे मकान हैं, इसके अलावा उसके शादी में इतना खर्चा हो रहा है। ये सब किसकी बातें हैं? ये सब सुखों की बातें हैं। लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। दुख बांचने का मतलब है दुख बांचना, यहां लिख रहा हूं, आगामी जीवन के संघर्ष व चुनौतियां लड़की को नहीं पता। अब उसको यह नहीं पता कि उसका गृहस्थ जीवन होगा, उस गृहस्थ जीवन में उसके सामने ये ये चुनौतियां आएंगी, उसको गृहस्थ जीवन में ये ये बातें, ये ये कार्य करने पड़ेंगे। और जब साथ ही साथ वो एक दूसरे परिवार में जाएगी और वहाँ जहाँ अभी किसी प्रकार के कोई जान पहचान नहीं है, किस प्रकार से तारतम्यता बिठा पाएगी, ये बातें उनको नहीं पता है कि आगामी जीवन में ये बातें आएंगी। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, उसको पढ़ना तो आता है। फॉर एग्जाम्पल ये कविता आपको पढ़नी आती है, अगर आपको ये कहे कि चलो इस कविता को पढ़ो तो आप within two minute three minute इस कविता को पढ़ लेते हैं और किसी को कहेंगे कि कविता पढ़ ली हमने, क्या कुछ समझ में आया? दो मिनट तीन मिनट तो पढ़ ली। वो लड़की भी कुछ ऐसी थी कि वो पढ़ तो सकती थी मगर कैसा, जिस प्रकार धुंधले प्रकाश में कोई भी वस्तु साफ दिखाई नहीं देती है, उसी प्रकार से वो पढ़ना तो जानती है मगर बात का रहस्य नहीं समझ पाती है, मगर बात का मतलब नहीं समझ पाती है, सरलार्थ नहीं निकाल पाती है, भावार्थ नहीं निकाल पाती है, जीवन से जोड़ नहीं पाती है, तारतम्यता स्थापित नहीं कर पाती है। सिर्फ पाठिका थी वो धुंधले प्रकाश की, और किसकी? कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की।
तुक का मतलब कविता की तुकबंदी, लयबद्ध पंक्तियां मतलब कविता की लय होती है हर पंक्ति की। सिर्फ इतना पता था, मगर वो कविता के गूढ़ भावार्थ को समझने योग्य नहीं थी। अर्थात कविता के गूढ़ भावार्थ का मतलब है जीवन के संघर्ष, जीवन की चुनौतियां, जीवन के आदर्श, इनका उन्हें कुछ नहीं पता था लड़की को। तो माँ क्या कर रही है? माँ ने कहा पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना। क्या कहा कि कभी भी पानी के अंदर झांक कर, आजकल का कवि होता और 2021 में 2020 में कविता लिखता तो क्या लिखता? माँ ने कहा ड्रेसिंग टेबल के सामने, पानी में झांकने का अर्थ अपन ये रख सकते हैं, ड्रेसिंग टेबल के सामने अपने चेहरे पर मत रीझना। रीझना का मतलब है प्रसन्न होना, खुश होना। अर्थात माँ क्या सीख दे रही है कि कभी भी अपनी सुंदरता पर घमंड मत करना, गर्व मत करना, सुंदरता पर अभिमान मत करना। क्यों? क्योंकि आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। सभी के घरों में आग होती है और उस आग का प्रयोग हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आग का प्रयोग हम सृजन करने में कर सकते हैं। सृजन का मतलब निर्माण, कुछ नई चीज बनाने में। एक आग का प्रयोग हम विनाश करने में कर सकते हैं। सबके घर में सिलेंडर लगा हुआ है रसोई के अंदर, उदाहरण के लिए समझा रहा हूं मैं। अब उस सिलेंडर का रेगुलेटर खोलकर उसके सामने माचिस की तिल्ली ले जाओ, क्या हो जाएगा? विनाश हो जाएगा, घर जल सकता है। अब उसी सिलेंडर से आप क्या बनाते हैं? खाना बनाते हैं, चाय बनाते हैं, भोजन बनाते हैं, इसके अलावा बहुत सी चीजें। क्या कर रही है आग? किसके लिए है? रोटियां सेकने के लिए है। आग किसके लिए नहीं है? जलने के लिए नहीं है। ऊपर आओ अब इस पंक्ति के माध्यम से, इस संदर्भ में माँ क्या कहना चाहती है कि सुंदरता कभी भी शारीरिक नहीं होती। शारीरिक सुंदरता तो उम्र के साथ ढल जाती है, कमजोर पड़ जाती है, मगर सुंदरता अगर मानसिक हो, आपके विचार सुंदर हो, आपके कार्य सुंदर हो, आप में शिष्टाचार हो, आप में आदर्श हो, आप में विनम्रता हो, आप में सादगी हो, आप में मानवता हो, आप में आदर्श हो, आप में यथार्थ हो, तो आप सही मायने में क्या हैं? सुंदर हैं। अगर इसके विपरीत आप में गुण है तो आप किसी भी मायने में सुंदर नहीं है। सीख कौन दे रही है? माँ। अगर प्रत्येक माँ अपनी बेटी को ये सीख दे तो समाज में घरेलू हिंसा नाम का शब्द डिक्शनरी से मिट जाएगा। कोई घरेलू हिंसा नहीं होगी, कोई दहेज नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। देखो माँ के संदेश में कितनी विनम्रता, कितनी सादगी है, कितना प्रेम है और समाज को किस तरीके से जोड़ने का संदेश है। पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, कभी भी अपनी सुंदरता पर गर्व मत करना, घमंड मत करना, क्योंकि उदाहरण कैसा दिया है कि आग रोटियाँ सेकने के लिए, जलने के लिए नहीं, अर्थात सुंदरता आपके शरीर की नहीं है होती है, सुंदरता होती है आपके कर्मों की। आपके कर्म सुंदर हैं तो आप सुंदर हैं, आपके कर्म सुंदर नहीं है तो आपका कुछ भी सुंदर नहीं है। ये संदेश इन चारों पंक्तियों के माध्यम से उभर कर सामने आता है। आगे देखो, बहुत अच्छा संदेश है। माँ क्या कर रही है कि वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। एक कवि ऋतुराज को मैं नमन करता हूं, उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि वर्तमान समय के संदर्भ में कवि ऋतुराज ने इतनी प्रासंगिक पंक्ति लिखी है कि देखो, पुरुष प्रधान समाज ने महिलाओं के लिए जो नियम बनाए हैं, पुरुष प्रधान समाज ने महिलाओं के लिए जो नियम बनाए हैं, कवि की नजर में ये नियम महिलाओं के जीवन के नियम नहीं है, बंधन है। अर्थात पुरुष प्रधान समाज ने नियम बना लिया कि आपको घर पर रहना है, खाना बनाना है, ये गहने हैं, ये वस्त्र हैं, ये आभूषण हैं और ये सब बातें हैं। ये किसने बनाए? पुरुषों ने। सॉरी। अब देखो, तो ये नियम जो बनाए, ये कवि ऋतुराज के संदर्भ में, कवि ऋतुराज के अनुसार ये क्या है? महिलाओं के लिए बंधन है। कवि ऐसे बंधनों को तोड़वाना चाहता है, बंधनों को तोड़कर महिलाओं को सबला बनाना चाहता है, स्वावलंबी बनाना चाहता है, उनमें स्वयं में कुछ कर गुजरने की, कुछ कार्य करने की क्षमता विकसित करना चाहता है। कवि क्या कहता है? वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह, जिस प्रकार कोई कठिन कविता समझ में नहीं आती है, उस शब्दों का अर्थ नहीं पता होता है, ठीक इसी प्रकार पुरुषों ने यह चाल चली है कि अगर महिला को महँगे कपड़े या ज़्यादा से ज़्यादा आभूषण हम दे देंगे तो वो हमारे नियमों में बंद कर रहेगी, और वास्तव में सत्य भी यही है। अर्थात जब शादी होती है तो कहते हैं कि दस लाख का गहना डाला है, पाँच लाख का वो दिया है, दो लाख के कपड़े हैं, ये है वो है, लड़की इसी में उलझ कर रह जाती है।
इन वस्त्रों में और इन आभूषणों में वो उलझ कर रह जाती है, कभी भी सत्य को नहीं सोच पाती, यथार्थ को नहीं जान पाती, वास्तविकता को नहीं जान पाती। क्या कहता है कवि? वस्त्र और आभूषण दोनों क्या है? स्त्री जीवन के बंधन है, स्त्रियों को बांधने का तरीका है, ये पुरुष प्रधान समाज की चाल है। आपको इन वस्त्रों में और इन आभूषणों में बंद कर नहीं रहना है। माँ ने कहा, कविता की सबसे अच्छी पंक्तियाँ हैं, बहुत अच्छी। पता नहीं कवि ने कितने दिन तक सोचा होगा, कितनी देर तक सोचा होगा, तब जाकर यह पंक्तियाँ कवि के दिमाग में आई होंगी। अर्थ समझते हैं। माँ ने कहा, लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। देखो विरोधाभास है, अलंकार की भी चर्चा कर लेते हैं अपन, अलंकार भी विरोधाभास है। अब देखो माँ एक तरफ करिए लड़की होना है और एक तरफ क्या करिए, लड़की जैसा दिखाई मत देना। अब ये कैसे समझ में आएगी बात? एक तरफ करिए लड़की होना है, एक तरफ करिए दिखाई मत देना लड़की जैसा। अब देखो प्रत्येक माँ अगर अपनी लड़की को यह बात समझाए शादी के समय, तो समाज में दहेज प्रथा, समाज में घरेलू हिंसा जैसे कार्य नहीं होंगे। मगर मेरी बात को समझना पहले, पहले कवि की बात को समझना, वो क्या करना चाहता है। लास्ट में पहले मत जाना, पहले इसको समझना। माँ ने कहा लड़की होना, लड़की होने का मतलब है कि आप में सादगी होनी चाहिए, आप में विनम्रता होनी चाहिए, आप में लज्जा का गुण होना चाहिए, आप में मानवता होनी चाहिए, आप में शिष्टाचार होना चाहिए, आप में सदाचार होना चाहिए, आप में सन्मार्ग पर बढ़ने की क्षमता होनी चाहिए, आप परिवार को एकजुट रखने में योगदान दे, परिवार की सेवा का संकल्प लें। इतने अर्थ हैं इस लाइन के। लड़की प्रश्न बन सकता है एग्जाम के लिए कि लड़की होने का क्या आशय है? लड़की होने का आशय, आशय है कि लड़की में सादगी, विनम्रता, लज्जा, मानवता, शिष्टाचार, सदाचार आदि विशेषताएं होनी चाहिए और उसमें एक शक्ति होनी चाहिए कि वह परिवार को एकजुट रखने में अपना योगदान दे और वह परिवार की सेवा का संकल्प लेकर साथ चले। ये करना चाहता है कवि। अब नीचे आओ, अगर लड़की में सादगी भी है, विनम्रता भी है, ये सब गुण है, बावजूद इसके पुरुष प्रधान समाज लड़की के इन सभी गुणों, लड़की के इन सभी गुणों पर ध्यान न देकर ये तो उसका कर्तव्य ही समझता है। तो माँ क्या कहती है? अगर पुरुष प्रधान समाज आपके शिष्टाचार को और आपकी कमजोरी मान बैठे तो लड़की जैसा दिखाई मत देना। लड़की जैसा दिखाई न देने का क्या आशय है? पुरुष प्रधान समाज के हर प्रकार के अत्याचार का डटकर सामना करना। एक बार मैं पुनः बता रहा हूं कि कविता के अर्थ को समझकर उसके अनुसार ही आचरण आप जीवन में भी करें और उसके अनुसार ही अपने बच्चों को सीख भी दें। देखो, ये फर्स्ट स्टेप है। वर्तमान समय में फर्स्ट स्टेप को कोई पूर्ण नहीं कर रहा है और डायरेक्ट आप कहाँ रहे हैं? सेकंड स्टेप पर। अगर डायरेक्ट सेकंड स्टेप पर आओगे, पुरुष प्रधान समाज को आप कुछ सिखाओ पहले और फिर भी वो नहीं सीख रहा, तब इस स्टेप पर आना है, तब लड़की जैसा दिखाई नहीं देना है, तब आपको क्या करना है? अत्याचार का डटकर मुकाबला करना है, सामना करना है। माँ ने कहा लड़की होना, पहले इस स्टेप पर लगातार छह महीने, बारह महीने, दो साल तक काम करना है, उसके बाद इस स्टेप पर आना है। लड़की होना अर्थात आप में ये सभी विशेषताएं होनी चाहिए। अगर आप में ये सभी विशेषताएं हैं, बावजूद इसके पुरुष प्रधान समाज आपकी इन विशेषताओं को कमजोरी मान बैठा है, तब लड़की जैसा दिखाई मत देना। तब आपको झांसी की रानी बनने में, बनने से पीछे नहीं रखना चाहिए। तब आपको दुर्गा का अवतार लेने में पीछे नहीं रहना चाहिए। तब आपको हर प्रकार के संघर्ष का, हर प्रकार की चुनौती का सामना करने में पीछे नहीं रहना चाहिए। अर्थात अपने आप को कमज़ोर, अपने आप को अबला न माने आप। आप सबला हैं, आप समाज में बहुत कुछ कर सकती हैं, आपके योगदान से ही समाज चलता है। आप पुरुष प्रधान समाज को नए नियम बनाने पर मजबूर कर सकती हैं। ये संदेश एक माँ अपनी बेटी को विवाह के समय दे रही है। अगर प्रत्येक माँ ऋतुराज के कविता के अनुसार संदेश दे तो ये समाज उन ऊंचाइयों पर चला जाएगा कि आसमान भी नीचा लगने लगेगा। मगर ध्यान रखना है, फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप ध्यान रखना है। वस्त्र और आभूषण क्या है? स्त्री जीवन के बंधन है। ध्यान रखना है कि अपने चेहरे पर रीझना नहीं है, अर्थात सुंदरता आपके शारीरिक रूप में नहीं होनी चाहिए, सुंदरता आपके कामों में रखनी चाहिए। जिस प्रकार आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं होती है। और प्रत्येक लड़की विवाह के समय सयानी नहीं होती है, प्रत्येक लड़की विवाह के समय भोली और सरल होती है। उसमें जैसे संस्कार आप भरेंगे वो वैसा ही आचरण करेगी। इसलिए हर माँ को कवि का यह संदेश है कि वह अपनी लड़की में इस प्रकार के संस्कार, इस प्रकार के आचरण, इस प्रकार का व्यवहार भरे ताकि समाज है वो प्रगति के पथ पर अग्रसर हो। तो ऋतुराज की कन्यादान कविता हमें यह संदेश देती है कि हमें लड़की में हर प्रकार के संस्कार और आदर्श बनने हैं और उसमें हर प्रकार का संस्कार, आदर्श, शिष्टाचार है। बावजूद इसके पुरुष प्रधान समाज अगर उसको कमजोरी मान बैठा है, तब उसे लड़की जैसा दिखाई नहीं देना है। इस प्रकार से प्रस्तुत कविता बहुत गूढ़ अर्थ अपने आप में रखती है। ऋतुराज को एक बार पुनः हम सलाम करते हैं कि उन्होंने एक ऐसी शानदार कविता हमारे बीच दी है, जो राजस्थान के भरतपुर ज़िले के हैं और 1940 में जिनका जन्म हुआ। वर्तमान समय में ये राजस्थान विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त होकर जयपुर में रह रहे हैं। ऋतुराज जी को एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद और आपने पूरी कविता को ध्यानपूर्वक पढ़ा, आपको भी धन्यवाद। धन्यवाद।